नमस्कार, आप देख रहे हैं aaj tak digital और मैं हूं आपके साथ अनूप आकाश वर्मा और मेरे साथ हैं क्राइम तक के डिप्टी एडिटर चिराग गोठी। चिराग, बहुत बहुत स्वागत है आपका। खबर उत्तर प्रदेश के हाथरस से है। हाथरस में मौत का सत्संग हुआ है। पचास हजार से ज्यादा लोग यहां पर जमा थे, सत्संग हो रहा था। कोई भोले बाबा करके हैं, उनका सत्संग चल रहा था। कहते हैं कि उनका प्रचार प्रसार पश्चिमी उत्तर प्रदेश, हरियाणा, उत्तराखंड, राजस्थान इन इलाकों में है। लाखों उनके अनुयायी बताए जाते हैं। लेकिन हाथरस में पचास हजार लोगों का जमावड़ा, अभी तक जो इनपुट्स आ रहे हैं सौ के करीब लोगों की मौत इस भगदड़ में हो चुकी है। प्रशासन कहां था? प्रशासन को खबर नहीं थी? गर्मी का ये मौसम, पचास हजार लोगों का जमावड़ा, क्या बंदोबस्त थे? हाथरस इतना, वहां के अस्पताल इतना भी नहीं है कि वहां जितने लोग घायल हुए इनको इनको लिटा के किसी बेड पे, जो तस्वीरें आ रही हैं, जो विजुअल आ रहे हैं, लाशें वहां पर पड़ी हुई हैं, भयानक
मंजर है वहाँ पर।
तरीके की वहां तस्वीरें, मंजर है। आखिर सवाल ये कि प्रशासन कर क्या रहा था? पचास हजार लोग कैसे जमा हो गए जो प्रशासन ने कोई उसके पुख्ता बंदोबस्त नहीं किए? ये सवाल तो पूछा जाएगा।
बिल्कुल आपने सही कहा। और सबसे बड़ी इसमें गलती है जो वहाँ का लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है, चाहे वो डीएम हो, चाहे वो वहाँ एसएसपी हो, एसपी हो, आपको एक सत्संग आपने परमिशन दी है, आपको देखना चाहिए कि पर ये कहाँ पर हो रहा है, कितनी उसमें भीड़ जमा हो रही है।
हम्म
एकाएक भीड़ जमा हो जाएगी तो बाहर अगर मान लीजिए भगदड़ हो जाएगी तो क्या होगा।
हम्म
कोई इंतजामात नहीं थे और ना कोई ऐसा कभी सोचता कि भाई प्रैक्टिकली हम देखते हैं दिल्ली वगैरह सब जगह सत्संग होते हैं, वहां भी हजारों की संख्या में लोग आते हैं, लेकिन एक बंदोबस्त होना चाहिए।
हम्म एक बंदोबस्त होता है ना, एक क्रमानुसार एक कई लेयर में सुरक्षा की व्यवस्था होती है, एक सिस्टम होता है हर चीज का।
बिल्कुल। बिल
यहां जो जो वीडियो दिखाई दे रहा है, कोई सिस्टम नहीं है, भीड़ जमा है वहां पर, एक दूसरे से चिपटे हुए हैं, इस तरीके की स्थिति है। तो प्रशासन भी क्या ऐसे ही काम कर रहा था वहां पर?
बिल्कुल आपने सही कहा, सिर्फ सत्तर पुलिस वालों की ड्यूटी लगा रखी थी और वो भी पता नहीं क्या कर रहे थे।
हम्म
सीनियर अधिकारी मुझे लगता नहीं मौके पर गए भी होंगे एक बार भी, क्योंकि वो तो आ, निकलना, गर्मी का वक्त है ना, वो निकलना भी, आ, गर्मी बहुत ज्यादा है।
हम्म अब पचास हजार की भीड़ में, पचास हजार की भीड़ में सत्तर पुलिसकर्मी, ऊंट के मुंह में जीरा भी नहीं है।
हाँ बिल्कुल आपने सही कहा। और आप देखिए ये कौन से बाबा थे, मैं आपको बताता हूँ।
हम्म हम्म भोले बाबा, हम्म
नारायण साकार हरि इनका नाम है। ये अपने आप को कभी बताते थे भोले बाबा, और गुप्तचर विभाग में कभी नौकरी करते थे, उन्नीस सौ नब्बे के दौर में छोड़ दी थी, फिर अध्यात्म का इन्होंने रास्ता अपनाया। आजकल सफेद सूट टाई जूतों में नजर आते हैं और ये प्रवचन देते हैं पत्नी के साथ।
पत्नी के साथ, हम्म
सवाल ये उठता है कि आपको नजर नहीं आ रहा कि इतनी भीड़ हो गई है। ये बाबा ये बता रहे हैं कि चले गए थे, डेढ़ बजे के आस-, आसपास ये हादसा हुआ। और आप सोचिए कि आधे ये भगदड़ क्यों मची। कुछ लोग कह रहे हैं सफोकेशन हो गई, कुछ लोग कह रहे हैं एरिया बहुत छोटा था। हालांकि एक मैंने दृश्य देखा है एक्स पर जहां पर दिख रहा है कि बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं। अब क्या ये वही तस्वीर है जो इस प्रोग्राम की थी, ये वेरीफाई करने की बात है, लेकिन वहां पर ऐसा लग रहा है कि, अ, लोग बैठे हैं।
अक्सर इस तरह के सत्संग हम अमूमन देखते हैं दिल्ली, एनसीआर, नोएडा, गाजिया।
क्या नियम क्या है, नियम क्या होता है इनका?
नियम ये होते हैं इस तरह की जगह में कि आप पहले जो परमिशन देती है अथॉरिटीज, चाहे वो पुलिस हो, चाहे फायर डिपार्टमेंट हो, चाहे नगर निगम हो, चाहे और अन्य डिपार्टमेंट हो, सब कुछ इंतजामात देखे जाते हैं।
हम्म।
यानी कि सबसे पहले इंतजामात देखा जाता है कि भाई उनके लिए जितने लोग आ रहे हैं पैसेज है निकलने का, कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई भगदड़ हो जाएगी, कोई सिचुएशन। ये सबसे पहला क्वेश्चन होता है, सबसे पहला ये ये थॉट आता है कि भाई वो पहले वहां पैसेज आप बताइए कि निकलेंगे कैसे लोग।
हम्म।
फायर डिपार्टमेंट के लोग वहां पर आ, उनसे एनओसी लेनी होती है कि भाई अगर कल को आग लग जाए यहाँ पर तो कैसे बुझाएगी फायर, आएगी कैसे फायर की गाड़ियां यहाँ पर, आग कैसे बुझाई जाएगी। तीसरा, वहां पानी उनके लिए खाने पीने की व्यवस्था है, नगर निगम पानी दे रहा है नहीं दे रहा प्रॉपरली। अब आप देखिए कितना सफोकेशन हो रहा है आजकल, कितना ह्यूमिड मौसम हो रहा है, ऐसे में ऑब्वियसली पानी की तो बिल्कुल जरूरत पड़ती है। अब यहाँ लोग बढ़ते जा रहे हैं, बढ़ते जा रहे हैं, तो भगदड़।
नहीं, इसमें तो कह रहे हैं, इसमें तो जो मैं डिटेल में पढ़ रहा था उसमें था इनकी खुद की अपनी स्वयं सेविकाएं हैं, स्वयं सेवक हैं, वही लोग अपने स्तर पर खाने का, पीने का, सारी चीज़ों का बंदोबस्त करते हैं।
हाँ हाँ हाँ
तो बाबा जी क्या करते हैं? बाबा जी सिर्फ प्रवचन देने आते हैं।
सब। चलिए मैं कह रहा हूं कि बाबा जी प्रवचन दे, उनके सेवादार लगे, उनकी तो गलती है ही है, लेकिन सबसे बड़ी गलती तो इसमें प्रशासन की भी है ना कि आप अलाउ कैसे कर रहे हैं इतने बड़े प्रोग्राम को, और अगर अलाउ कर रहे हैं तो वहां पर आप प्रॉपर व्यवस्था, आप
जो अलाउ करने की बात है उसमें नंबर ऑफ पीपल नहीं बताए गए थे कितने लोग आएंगे, उसमें सिर्फ इतना था कि अनगिनत लोग आएंगे, अनगिनत की कोई संख्या नहीं है।
तो आप एक बात बताइए, नहीं अनगिनत आप एक बात बताइए, प्रशासन क्या वहां बैठकर क्या सिर्फ ये सोचने के लिए वहां आईएएस ऑफिसर्स बैठे हैं, ब्यूरोक्रेट्स बैठे हैं सीनियर जिले में, उनको क्या इस बात की समझ नहीं है?
हम्म।
अनगिनत का क्या मतलब होता है?
हम्म।
नंबर दिए जाते हैं कि भाई आप कितने आएंगे आप बताइए, एक्सपेक्टेड बताइए, 2000 आएंगे, 3000। और जब मौके पर जो पुलिस अधिकारी मौजूद होते हैं, जो प्रशासनिक अधिकारी मौजूद होते हैं, वो तुरंत उनकी जिम्मेदारी होती है, अगर भीड़ बढ़ रही होती है तुरंत सीनियर ऑफिसर्स को बताते हैं कि सर यहाँ भीड़ बढ़ रही है, यहाँ पैसेज नहीं मिलेगा, हो सकता है भगदड़ भी हो जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपने कोई व्यवस्था ही नहीं कर रखी है, वहां पर बढ़ते जा रहे हैं लोग, कोई पूछने वाला ही नहीं है। सवाल सबसे बड़ा उत्तर प्रदेश सरकार से ये है कि वहां कोई पूछने वाला नहीं है, ऐसा लग ही नहीं रहा प्रशासन काम कर रहा है। वहां तो जिसका जो मन आ रहा है वो एक ने प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर दिया है, एक प्रोग्राम चल रहा है, वहां भीड़ पे भीड़ चली जा रही है, लोग आए जा रहे हैं, वो प्रवचन दिए जा रहे हैं, वहां जो मैनेजमेंट जिसको संभालना चाहिए वो अपने लेवल पर जो पर्सनल जिस तरह से मैनेजमेंट चला सकता है वो चला रहा है, सरकार का कोई ध्यान ही नहीं है, ना मौके पर डीएम है। आप सोचिए क्या हालात है, इतनी भीड़ में, इतनी ज्यादा भीड़ में छोटे छोटे बच्चे मर गए, महिलाएं मर गई वहां पर। आप सोचिए भगदड़ हो गई, आप सोचिए उनकी क्या गलती, उनकी क्या ये गलती थी कि वो एक सत्संग एक सत्संग सुनने आए हुए थे?
बिल्कुल, जो समाज का निचला तबका है वही ज्यादातर लोग जाते हैं इसमें, जो गरीब लोग हैं। हम्म।
उनकी क्या ये गलती थी? ऐसा नहीं गरीब लोग सत्संग सुनने आते हो, वहां अच्छे परिवारों से भी लोग सत्संग सुनने आए होंगे, भक्ति का काम कर रहे थे, सुनने के लिए आए थे, वहां ये आपने उनको उनको ये दिया, ये हालात पैदा कर दिए कि वो वो वही मौके पर उनकी मौत हो गई। अब सोचिए क्या सोच रहे होंगे उनके परिवार वाले कि इसलिए सत्संग पर गए थे उनके माँ बाप या बच्चे, छोटे छोटे बच्चे वहां पर सत्संग में गए और उसके बाद ये हालात पैदा हो गए। वहां पर आधे लोग तो, बहुत सारे लोगों का कहना है कि इसलिए मर गए क्योंकि वहां पर जब भगदड़ मची लोगों के ऊपर, उनकी सांस रुक गई। वहां एंबुलेंस नहीं है, उनको अस्पताल कैसे पहुंचाया जाए। चलिए मैं मानता हूँ प्रैक्टिकल सिचुएशन ये होती है।
अरे गाड़ी में मैं तो वीडियो देखा है, मैं तो जो जो आंखों से देख रहा हूँ सिर्फ वो मैं कह रहा हूँ।
हाँ।
जो वीडियो आया है चिराग, उसमें एक महिला चिल्ला रही है और कोई ट्राला टाइप का नहीं होता जैसे छोटा टेम्पो जिसे कहते हैं, उसमें लाशें रखी हुई हैं।
हाँ, हाँ। हम्म। हाँ, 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 हाँ।
जो वीडियो हमने देखा, अब उसकी पुष्टि प्रशासन करे। तो इस तरीके की स्थिति, एम्बुलेंस कहाँ है इतनी इतनी एम्बुलेंस हाथरस में 500 एम्बुलेंस हो जाएगी 500 लोगों को ले जाने के लिए।
सवाल ही
तो सवाल ये है कि जिस तरीके की परिस्थिति जन्मी उसके लिए नैतिक जिम्मेदारी किसकी घोषित की जाए? कोई तो है ना जिसकी गर्दन दबोचनी है इस पूरे मामले को लेकर के।
देखिए सीधे देखिए वो ऑब्वियसली वो तो आयोजन जिसने किया उसकी गर्दन दबोची है। अब वहाँ लोग थोड़ी लोगों की गलती है कि वो आ गए। वो अगर लोग तो आएंगे, आपकी जिम्मेदारी बनती है। अगर आपको नजर आ रहा है कि यहाँ पर भीड़ बढ़ रही है, प्रशासन को इमीडिएटली एक्शन लेना चाहिए था। सीनियर अधिकारी मौके पर पहुंचते, भीड़ को डिस्पर्स किया जाता।
पता नहीं सीनियर अधिकारी को पता भी था कि नहीं।
नहीं, वो मौके पर गए थे नहीं, ये भी नहीं पता मुझे तो।
हाँ हाँ
मैं तो मुझे तो लगता नहीं कि डीएम या एसएसपी एसपी वहां पर मौके पर गए होंगे। वो तो अब गए होंगे जब इंसिडेंट हो गया। अब तो सारे भागे होंगे। अब तो वहां से डीजीपी भी आ रहे हैं, वहां से अब, अब पूरे रेंज, हाँ सब आएंगे अब तो, अब तो सब आएंगे क्योंकि इंसिडेंट हो गया ना।
बिल्कुल हो सकता है मुख्यमंत्री भी आए, आएंगे इस, हाँ हाँ, हाउस भी एडजर्न हो गया लोकसभा, तो अब बाकी लोग भी, हाँ ठीक है।
हाँ, अब तो सब आएंगे। अब तो जो है वो इतना बड़ा हादसा हो गया।
हम्म हम्म
लेकिन सवाल ये उठता है कि इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा और क्या संवेदना प्रकट कर देने से क्या काम चलता है? वहाँ आप सोचिए छोटे छोटे बच्चे, उनके परिवार। अब आप सोचिए जो बच्चे मर गए उनकी माँ, मान लीजिए वो अपने किसी फादर मदर के फादर के साथ आया होगा, उसकी माँ घर पर उसका वेट कर रही होगी। आप सोचिए क्या भया, भयानक स्थिति वहाँ पर हुई है। तो ये तो बहुत ही ज़्यादा इसमें सरकार को अब अब मैं क्या बोलूँ इसमें, अब क्या हम हम क्या बोल सकते हैं? ठीक है, एक्शन लीजिए, जांच कीजिए, जो दोषी होगा उसको, यही एक, एक भाषण होता है जो नेता देते रहते हैं, दीजिए।
जो कल मिलेगा भी सुनने को या अभी से ही मिलना शुरू हो गया इवन मिलना।
यही अभी मिल रहा है, अभी कल क्या मिलेगा? ठीक है, क्या बोले इसमें, ये तो कोई व्यवस्था ही नहीं है। आपके इलाके में इतना बड़ा प्रोग्राम हो रहा है, आपको कुछ पता ही नहीं है, आपको भीड़ का अंदाजा नहीं है, आप भीड़ बढ़ती जा रही है, आप रोकने में असमर्थ हो।
एक आखिरी सवाल चिराग, कोई भी आयोजन होता है, न सिर्फ धार्मिक, राजनीतिक, हर तरीके का, उसके क्या कायदे हैं और उसका आ, क्योंकि हर चीज़ की एनओसी एक तरीके से हम कहते हैं मिलनी होती है और नहीं मिल रही है तो फिर कैसे कोई शुरू कर देता है कार्यक्रम, कैसे हो जाता है? जैसे इसी में था।
देखिए ऐसा है, इस इस तरह के कार्यक्रम में पहले परमिशन लेनी होती है और ये परमिशन ली गई है जहाँ तक मुझे पता लग रहा है।
हम्म
लेकिन सवाल ये होता है, उनसे पूछा जाता है कितने लोग आते हैं, प्रशासन यूजुअली पूछता है।
नहीं, अनगिनत जो भी आज तक पर मैंने सुना है, जो भी अंजना के शो में, हाँ हम्म
नहीं, अनगिनत कुछ नहीं हो, हाँ अनगिनत कुछ नहीं होता, आप आपको स्पेसिफिक नंबर देने होते हैं। दूसरी बात, वहाँ पर उनके लिए क्या व्यवस्था की गई है, उनके लिए खाने पीने की व्यवस्था है तो कौन करेगा, आप करेंगे तो किस तरह से करेंगे, कहाँ पर आप खाने पीने का स्टॉल, ऐसा तो नहीं कि वहाँ भीड़ एकदम बढ़ जाए वहाँ खाने पीने वाले स्टॉल पर, इसका भी ध्यान रखा जाता है।
हम्म
क्या आपने जो फेंसिंग करी है जहाँ पर लोग बैठेंगे वो किस तरह का है, हवादार है नहीं है, जहाँ से लाइनें लगकर लोग अंदर जाएंगे। हम देखते हैं कई बार मंदिरों में बल्लियाँ गड़ी होती है, आराम से लोग लाइनों में जाते हैं और दर्शन करके आते हैं, भगदड़ ना हो।
बिल्कुल, जिससे भगदड़ ना हो। हम्म
सत्संग में भी देखते हैं कि लोग जो बाबा होते हैं मंच पर बैठे रहते हैं, उनके नीचे जो है वो,
लेकिन यहाँ तो जो जो सत्संग से पहले का वीडियो मैं देख रहा था उसमें कोई ऐसी चीज नहीं थी, बहुत भीड़ थी, बल्क में लोग थे और एक दूसरे से सटे हुए थे बिल्कुल।
तो साफ सी बात यह है, साफ तो साफ सी बात यह है ना कि ये चीजें दिख रही होंगी दूसरों को भी, प्रशासन के लोगों को भी दिख रही होंगी।
हम्म। अब पता नहीं कितना देख पा रहे थे वो, देख पा रहे होते तो कम से कम ये सौ लोग की जो मरने की आशंका।
देख कोई नहीं देख पा रहा था, प्रशासन ने आंखें मूंद रखी थी, जिसका ये खामियाजा भुगता है।
हाँ ठीक है,
सौ से ज्यादा लोग इसमें अभी तक मर चुके हैं, संख्या और बढ़ सकती है।
अब बयान आएंगे नेताओं के, शुरू हो गए आने, जांच का आश्वासन दिया जाएगा, जांच होगी, जांच के बाद जो दोषी होगा उसको सख्त से सख्त सजा दी जाएगी, किसी को छोड़ेंगे नहीं। तमाम चीज़ें आपको सुनने को मिलेंगी, लेकिन इससे पहले ज़रूरी ये था प्रशासन को अपनी आंखें कम से कम खुली रखनी चाहिए थी। अगर आंखें खुली होती तो सौ से ज़्यादा लोगों के जो मरने की आशंका जताई जा रही है, जिसमें पचास से साठ लोग अब तक अपनी जान गंवा चुके हैं, ये दर्दनाक हादसा नहीं हुआ होता। शुक्रिया चिराग इस तमाम जानकारी के लिए। यहाँ रुक रहे हैं, लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aajtakdigital।